मैं सबसे पहले मैं आप से यह जाना चाहूंगी कि जैसे हमें दूर से देखके ऐसा लगता है कि इंडस्री काफी चका चौन भरी दुनिया है काफी इंजॉय काफी लगजीरियस लाइफ लोग जीते हूंगे वहाँ पर आज हमने जो हाल देखा वो दिल देहला देने वाला थ तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगी तेकि हालत तो मतलब खराब ऐसी भी इतनी भी खराब नहीं है मतलब अगर हम यह कहें कि उसका मतलब 80% काफी सारे स्टूडियो और जो वर्किंग कंडिशन है वो काफी ऐसी है क्या इतने प्रेशर में काम होता है स्पेशली टेलिविज में या तबेलों में वहां पर स्टूडियो बनाए गए है और जिस रफतार से काम होता है तो उसमें इतनी सारी चीजे है और जिसको नजन अंदास कर दिया जाता है तो तफ तो है बहुत लाइफ और वही है उसी कोशिश है कि जितना मेहनत काम है और सिरफ वो ही काम नहीं कि बारा बारा घंटे और उसे उटपर भी काम होता है सिरफ जगा की बात नहीं है लोग 2-2 घंटा ट्रावल करके वहां स्टूडियो में पहुंचते हैं तो इट इस जस नॉट अबाउट के कहां शूट कर रहे हैं बट ट्रावलिंग भी है उसमें वर्किं कंडिशन भी है मैं आप सिंटा के मेंबर कब से हैं मैं 2003 में सिंटा की मेंबर बनी थी मैं दिल्ली से मुंबई शिफ्ट हुई थी 2000 में और 2003 में ही मैं सिंटा की मेंबर बन गई थी तो अब आल्मोस आप लगा लो 15-16 साल हो चुकी है तो जैसी उमीदे सिंटा की मुंबई में रही है आपको लगता है कि दिल्ली में सेम वही बेस हो पाएगा? यह तो एक्टर्स पर डिपेंड करता है यहाँ पर क्योंकि किसी भी असोसियेशन की ताकत उसके मेंबर्स होते हैं तो हमारी तो यही उमीद है और रिक्वेस्ट है और गुजारिश है सारे दिल्ली वालों से मेरे जितने भी दोस्त हैं जो भी मुंबई नहीं आये हैं कि आगे आके सिंटा के मेंबर्स बने और यहाँ पर है कर उस चीज़ को और स्ट्रेंथ कीजे क्योंकि प्रॉब्लम यही ह हो रहा है कि मुंबई में बहुत सारे लोग जो है बिल्ली आके शूट कर रहे हैं कि उन्हें पता है कि यहां रूल और रेगुलेशन ऐसी जैसी कोई स्ट्रिंजन या उतने पक्के नहीं है तो यही है कि अगर वो यहां पर मेंबर्स बनेंगे और वो अप्नु जैसे वह व जए में कि यहां तो यहां जो जा समय कोई।